Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, एसीएफ टेस्ट सीरीज जो हमारी चल रही थी सहायक वन संरक्षक भर्ती हेतु, उसका पार्ट ट्वेंटी है और इसमें भी मिलेंगे आपको काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि पैटर्न पर बेस्ड है एसीएफ एग्जाम के। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, तीन नवंबर को एसीएफ का एग्ज़ाम होना है, तो अब काफ़ी कम दिन रह गए हैं, मात्र बीस दिन आपके पास हैं, तो काफ़ी मेहनत करने की आवश्यकता है इसमें। तो चलिए शुरू करेंगे टेस्ट ट्वेंटी। कितना स्कोर आपका रहता है कमेंट कीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, Who has recently been awarded the Global Goalkeepers Award? ठीक है, तो किसे दिया गया है ग्लोबल गोलकीपर्स अवार्ड? दिए गए विकल्पों में से आपने बताना है सही answer. And the right answer is option A, Prime Minister Narendra Modi को देखिए 25 सितंबर, ध्यान रखेंगे डेट भी आपने याद रखनी है, महत्वपूर्ण है, 25 सितंबर 2019 को ग्लोबल गोलकीपर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए, मोदी जी को यह सम्मान स्वच्छता के क्षेत्र में स्वच्छ भारत अभियान का नेतृत्व करने के लिए दिया गया है। और ये अवार्ड किसने दिया है? तो Bill and Melinda Gates foundation है जो यूएसए का। ठीक है, आप समझ गए होंगे, बिल गेट्स का ये अपना फाउंडेशन है जिसके द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। ठीक है, तो कब दिया गया? 25 सितंबर 2019 को पीएम मोदी जी को दिया गया। इसके साथ साथ पीएम मोदी जी को काफ़ी अन्य देशों के भी महत्वपूर्ण अवार्ड दिए गए हैं, तो आप देख लीजिएगा, मैंने हाल में ही एक करंट अफेयर्स की वीडियो में सब बताई थी आपको। ठीक है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इनको आप अच्छे से याद रखें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, अगला क्वेश्चन तो बहुत ईजी क्वेश्चन आ गया है, हिंदी दिवस इज सेलिब्रेटेड ऑन. ठीक है, तो कब सेलिब्रेट किया जाता है हिंदी दिवस? And the right answer is option D, चौदह सितंबर को। ठीक है, तो देखिए हिंदी दिवस प्रतिवर्ष चौदह सितंबर को मनाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है, which among the following gas is released in photosynthesis activity. ठीक है, जो फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी होती है इसमें कौन सी गैस रिलीज होती है? बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, प्रकाश संश्लेषण जो होते हैं पौधे तथा स्वपोषी जीवों द्वारा सामान्यतः सूर्य से मिलने वाले प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा में बदलने की एक प्रक्रिया है। ठीक है, और फोटोसिंथेसिस में निकलती है ऑक्सीजन। ऑप्शन बी इसमें सही आंसर होगा, ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है। ठीक है, महत्वपूर्ण है, अच्छे से याद रखें। अगला क्वेश्चन, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, Meniere's disease is related with. तो किससे रिलेट करती है Meniere's disease?
ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, कान से रिलेटेड एक डिजीज़ है मीनियर्स। ध्यान रखेंगे ये एक आंतरिक कर्ण विकार होता है, ठीक है, जो सुनने तथा ध्वनि स्तर में विभेद करने की क्षमता को प्रभावित करता है। तो ध्यान रखना आपने, मीनियर्स जो डिजीज़ है ये ईयर से रिलेट करती है, कान से। अब आपने बताना है लॉन्गेस्ट जो नेशनल हाईवे है इंडिया का वो कौन सा है। ठीक है, longest national highway, very important question. तो इंडिया का सबसे longest national highway N H forty four है दोस्तों, जो श्रीनगर को, ध्यान रखेंगे, श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है, कन्याकुमारी से जोड़ता है श्रीनगर को। सबसे लंबा ये नेशनल हाईवे है और इसकी टोटल लेंथ की मैं बात करूँ तो ये है तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर। ठीक है, ध्यान रखेंगे तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, तो क्वेश्चन है who among the following was the founder of Mimamsa philosophy. तो मीमांसा जो फिलोसॉफी थी ये किसने दी थी, कौन फाउंडर था इसका? ठीक है, तो राइट आंसर है जो ऑप्शन सी जैमिनी। ठीक है, तो देखिए मीमांसा दर्शन की स्थापना जैमिनी के पूर्व मीमांसा सूत्र के आधार पर ही हुई है। अगला क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये भी बौद्ध धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है which one of the following book is also considered as an encyclopedia of Buddhist religion. तो इनमें से कौन सी बुक है जिसको इंसाइक्लोपीडिया ऑफ बुद्धिस्ट रिलीजन कहा जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण और अच्छा क्वेश्चन है। And the right answer is option D Mahavibhasa. ठीक है, ध्यान रखेंगे महाविभाषा देखिए दोस्तों ये एक प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है और इसे विश्व, इसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हिस्ट्री के काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। तो अगला क्वेश्चन है Samudragupta issued six different type of gold coins, which among the following coins was not issued by him. तो कौन सी कॉइन थी जो उसने इश्यू नहीं की थी समुद्रगुप्त ने यहाँ पे? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसमें गलत है दोस्तों, कार्तिकेय। ठीक है, कार्तिकेय नामक जो स्वर्ण मुद्रा थी ये कुमार गुप्त ने लॉन्च की थी, कुमार गुप्त। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और बाकी परशु, अश्वमेध, गरुड़ ये सभी समुद्रगुप्त की स्वर्ण मुद्राएं हैं। ठीक है, इसके साथ साथ देखिए उसने धनुर्धर, व्याघ्रहंता और साथ ही वीणा शरण, ये तीन और मुद्राएं थी। धनुर्धर, व्याघ्रहंता, वीणा शरण और इसके साथ साथ परशु, अश्वमेध और गरुड़, कुल मिला के छह प्रकार की स्वर्ण मुद्राएं रिलीज की थी समुद्रगुप्त ने। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है देखिए, Who is the current chairman of Uttarakhand Public Service Commission? तो उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के करंट चेयरमैन बताना है आपने कौन है। And the right answer is option C Anand Singh Rawat. ठीक है, तो मेजर जनरल पद से सेवानिवृत्त हैं ये और वर्तमान में ये उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं आनंद सिंह रावत। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों। देखिए यहाँ पे जो एसीएफ की टेस्ट सीरीज है, यहाँ पे मैं आपके लिए हर प्रकार के क्वेश्चन इसमें ला रहा हूँ, काफ़ी हाँ मतलब क्षेत्रों से निकाल के, लाइक ज्योग्राफी, पॉलिटी जैसा मतलब सिलेबस और पैटर्न है वैसे ही क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब बताना है यहाँ पे आपने, ठीक है, कि which of the following ports is a riverine port. तो यहाँ पे जो बंदरगाह है इनमें से कौन सा रिवराइन पोर्ट है एक, ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कोलकाता पोर्ट। ठीक है, कलकत्ता बंदरगाह जो है दोस्तों ये नदी पर स्थित बंदरगाह है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the defence minister in the first interim cabinet of India was. तो जो इंडिया की पहली एंटरिम कैबिनेट बनी थी उसके डिफेंस मिनिस्टर कौन थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए जो हमारी एंटरिम कैबिनेट बनी थी वहाँ पे कौन मिनिस्टर था, ये क्वेश्चन आपको आने चाहिए। ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट वहाँ से बनते हैं एग्जाम में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बलदेव सिंह। ठीक है, तो बलदेव सिंह थे एंटरिम कैबिनेट में पहले डिफेंस मिनिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, at which one of at which one among the following places Adi Shankaracharya did not established any of his four maths. ठीक है, तो कौन सा प्लेस था जहां पे कोई मठ स्थापित नहीं किया शंकराचार्य ने अपने चार मठों में से? And the right answer is option C Kanchi. ठीक है, तो कांची में कोई भी मठ स्थापित नहीं किया। देखिए शंकराचार्य के जो चार मठ वाले प्लेसेस है दोस्तों, पहला तो जोशी मठ है उत्तराखंड में, बिल्कुल सही है। ठीक है, और देखिए पुरी उड़ीसा में, ठीक है, यहाँ पे किया है इन्होंने स्थापित, और द्वारका गुजरात एक यहाँ पे किया इन्होंने। ठीक है, और चौथा जो प्लेस है दोस्तों वो है श्रृंगेरी। ठीक है, ध्यान रखेंगे श्रृंगेरी जो कि कर्नाटक में स्थित है। तो श्रृंगेरी, जोशी मठ, पुरी और द्वारका, इन चार प्लेस में आदि गुरु शंकराचार्य ने हिंदू धर्म के मार्गदर्शन हेतु चार मठों की स्थापना की थी। ठीक है, कहने का मतलब पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये चारों जगहों का ध्यान रखते हुए इन्होंने स्थापना की थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, in which schedule of Indian constitution powers of the municipalities are stated. तो पावर्स ऑफ म्यूनिसिपैलिटीज ये कौन से शेड्यूल में है, किस शेड्यूल में इसका वर्णन किया गया है?
And the right answer is option D. ठीक है, जो ट्वेल्थ शेड्यूल है, बारहवीं अनुसूची, तो बारहवीं अनुसूची में नगर पालिकाओं के अधिकारों का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, the leader of the Eka movement was, तो एका मूवमेंट जो चला था इसके लीडर कौन थे? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, एका आंदोलन का नेतृत्व किसान नेता मदारी पासी ने किया था। ठीक है, ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, first Anglo Burmese war took place during the reign of. ठीक है, तो किसके टाइम पे हुआ था फर्स्ट एंग्लो बर्मा वॉर? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, लॉर्ड एमहर्स्ट के टाइम पे हुआ था। ठीक है, लॉर्ड एमहर्स्ट के टाइम पे हुआ था और लॉर्ड एमहर्स्ट ने 24 फरवरी 1824 को बर्मा के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की थी, 24 फरवरी 1824। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। Who among the following is also called as Gladstone of India? तो ग्लैडस्टोन ऑफ इंडिया इनमें से किसको कहा जाता है? ठीक है, तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी। ठीक है, तो दादा भाई नौरोजी को भारत का ग्लैडस्टोन भी कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि देखिए दादा भाई नौरोजी ने भारत के सामाजिक राजनीतिक विकास के क्षेत्र में बहुत सारा योगदान दिया था, इसलिए इनकी तुलना ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ग्लैडस्टोन से की जाती है। ठीक है, यहाँ पे जो ग्लैडस्टोन नाम दिया गया है ये ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे और अपने टाइम के काफ़ी उदारवादी नेताओं में से जाने जाते थे, इसलिए इनसे तुलना होती है हमारे grand old man of India Dadabhai Naoroji की। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Emmy awards which is equivalent of Academy Awards like Oscar is given in the field of. ठीक है, तो एमी अवार्ड्स ये किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? And the right answer is option C, television. ठीक है, तो देखिए अकादमी पुरस्कार समारोह, देखिए दोस्तों सबसे पुराना मनोरंजन पुरस्कार समारोह है। इसके अनुरूप टेलीविज़न के लिए एमी पुरस्कार होता है, रंगमंच के लिए टोनी पुरस्कार दिया जाता है, संगीत के लिए ग्रैमी पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Coco Islands are a part of. तो कोको आइलैंड्स किसके पार्ट हैं?
तो राइट आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन ए म्यांमार। ठीक है, तो हमारा पड़ोसी मुल्क है म्यांमार, इसका, इसका ही हिस्सा है कोको द्वीप समूह। ध्यान रखेंगे कोको द्वीप समूह पूर्वोत्तर हिंद महासागर में द्वीपों का एक छोटा सा समूह है। और बेसिकली बात करें तो ये म्यांमार का जो यंगून या रंगून क्षेत्र है उसी का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन है the deepest port in India is. तो डीपेस्ट पोर्ट बताना आपने इंडिया का कौन सा है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी विशाखापट्टनम। ठीक है, चूँकि आंध्र प्रदेश में स्थित है बंदरगाह, ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। ठीक है, डीपेस्ट। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, which one of the following is correct sequence of states having the highest population density 2011 in descending order. तो डिसेंडिंग ऑर्डर में बताना है आपने पॉपुलेशन डेंसिटी इन स्टेट्स की। And the right answer is option B. ठीक है, तो देखिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं बिहार की। तो बिहार का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है ये 1102 है। ठीक है, इसके बाद नंबर आता है वेस्ट बंगाल का, पश्चिम बंगाल का। पश्चिम बंगाल की पॉपुलेशन डेंसिटी है 1000। इसके बाद नंबर आता है केरला का। केरला की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो 860 है। इसके पश्चात नंबर आता है यूपी का। यूपी की पॉपुलेशन डेंसिटी है 830। ठीक है, तो ये सीक्वेंस हो गया डिसेंडिंग ऑर्डर में। और बात करूँ मैं भारत की, तो भारत का जो जनसंख्या घनत्व है वो 382 है प्रति वर्ग किमी। ठीक है, जनसंख्या घनत्व क्या होता है? प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाली जनसंख्या। ठीक है, ये कहलाता है पॉपुलेशन डेंसिटी। अगला देखिए यहाँ पे अरेंज करना है आपने, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। Arrange the following range of India from north to south. ठीक है, तो नॉर्थ से साउथ में आपने व्यवस्थित करना है। ठीक है, जास्कर रेंज है, लद्दाख रेंज है, पीर पंजाल रेंज है and fourth is Dhauladhar range. ठीक है, तो इनको आपने सही क्रम में लगाना है उत्तर से दक्षिण में। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, सबसे पहले इसमें आएगा नंबर लद्दाख श्रेणी का। ठीक है, इसके बाद लद्दाख श्रेणी के बाद नंबर आएगा जास्कर श्रेणी का। जास्कर के बाद नंबर है हमारा पीर पंजाल श्रेणी का और इसके बाद अंत में आएगी धौलाधर श्रेणी। तो 2 1 3 4, यानी कि ऑप्शन, ऑप्शन किसमें है 2 1 3 4, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। ठीक है, ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब उत्तराखंड के क्वेश्चन है काफ़ी महत्वपूर्ण। Who is the current chairman of Uttarakhand minorities commission. तो उत्तराखंड माइनॉरिटीज कमीशन का वर्तमान जो अध्यक्ष हैं वो कौन है?
देखिए मैंने हाल में एक वीडियो दिया था आपको उत्तराखंड में वर्तमान में कौन क्या, वहाँ पे भी मैंने बताया आपको अच्छे से। वर्तमान में उत्तराखंड अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं doctor R K Jain, option A इसका सही आंसर है डॉक्टर आर के जैन, ठीक है। शमीम आलम जो है वो हज समिति के अध्यक्ष हैं यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद देखिए ग-, केदार जोशी की मैं बात करूँ तो ये अभी अध्यक्ष हैं के एम वी एन के, कुमाऊं मंडल विकास निगम। गजराज बिष्ट की मैं बात करूँ तो ये मंडी परिषद के अध्यक्ष हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। In which park of Uttarakhand has the first hospital open for the treatment of elephants? तो एलिफेंट्स के ट्रीटमेंट के लिए कहाँ पे उत्तराखंड में पहला हॉस्पिटल खोला गया? ये भी उत्तराखंड करंट अफेयर्स में मैंने आपको बताया था, इसलिए मैं बोलता हूँ फॉलो कीजिए उत्तराखंड करंट अफेयर्स को, बिल्कुल मिस ना कीजिए। And the right answer is option A, Rajaji राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसके जो चीला क्षेत्र के अंतर्गत एक यहाँ पे अस्पताल खोला गया है और राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में ही हाथियों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का जो नामकरण हुआ था वो भारत के आ, प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य के नाम पे हुआ है, ठीक है, क्योंकि उनका उपनाम था राजाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। By which person of Uttarakhand was the Democratic Socialist Party formed in 1979? तो 1979 में किसने फॉर्म की थी Democratic Socialist Party? And the right answer is option B, Hemvati Nandan Bahuguna. Last question of the test and the question is, in which of the following places is the famous meditation cave located? तो बहुत ही ज़्यादा अभी हाईलाइट हुई थी ये मेडिटेशन केव, और यहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री जी ने भी ध्यान लगाया था, इसलिए काफ़ी सुर्खियों में आई और काफ़ी अच्छी बुकिंग मिलनी शुरू हो गई थी इस गुफा को। And this meditation cave located in Kedarnath, option D इसका सही आंसर है। अगर जनपद पूछा जाएगा तो रुद्रप्रयाग आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो केदारनाथ में स्थित है ध्यान गुफा, बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुई थी, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज ए सी एफ टेस्ट 20, ठीक है। कितना स्कोर है आपका कमेंट कीजिएगा, और साथ ही देखिए ये सीरीज ऐसे चलती रहेगी जब तक आपका एग्जाम होगा। 20 भाग हमने कंप्लीट कर लिए हैं, हर भाग में 25 क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ पैटर्न पे, तो आपका सामान्य अध्ययन वाला जो सेक्शन है वो कहीं ना कहीं कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। अभी तक 500 क्वेश्चन आ गए, 20 का अगर मल्टीप्लाई 25 से करते हैं हम तो 500 क्वेश्चन आपको मिल चुके हैं। और मेरी कोशिश रहेगी जल्दी से इस इस संख्या को मैं 40 पार्ट तक लिख जाऊँ आपके एग्जाम तक, ताकि हज़ार अच्छे से अच्छे प्रश्नों का संकलन आपको मिल जाए एग्जाम से पहले, ठीक है। तो फॉलो कीजिएगा इस सीरीज़ को, साथ ही जो अन्य सीरीज चल रही है चैनल पे उसको भी फॉलो कीजिए, और जल्दी आपको वरियस टॉपिक जो हमारे चल रहे थे वो मिलते रहेंगे, और कोई भी नया अपडेट होगा तो मैं आपको बताऊंगा। और काफ़ी अच्छी न्यूज़ है कि जल्दी आपको फॉरेस्ट, फॉरेस्टर की पोस्ट, वन दरोगा फॉरेस्टर बोलते हैं उसको, और साथ ही असिस्टेंट अकाउंटेंट के पोस्ट आने वाले हैं और साथ ही यूके पुलिस कांस्टेबल भी रिलीज हो सकता है इसी अक्टूबर मंथ में। तो आप लोग मेहनत करते रहें, अच्छे से अपनी स्टडी करें और अपना ध्यान भी रखें, क्योंकि जान है तो जहान है, ठीक है। Health is wealth, health health अच्छी रहेगी तो अच्छा मन लगेगा पढ़ाई में और सभी एक्टिविटीज़ में। जल्दी मिलता हूँ दोस्तों, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।